आत्म सोंदर्यम वीरेशह अंधह आसित तस्य पत्नी मृता इतिकारणतह तस्य चतस्रह स्नुशाह एव वीरेशस्य रक्षणं कुर्वंतीस्म कदाचित तस्य गुरुहं कष्चित चित्रकारह आगतवान सुधर्याह स्त्रियाह चित्रम रचनीयमिथी वीचिन्त्य सहबीरेशस्य स्नुशाणाम सौंदर्यविशयम विज्ञात्वा तत्र आगतवान आसित परणतो तासु एकायका अपी अप्रतिमा सुंदरी आसित अतह ये तासु परमसुंदरीका इत्नि निर्नायम कर्तुम अशक्तह चित्रकारह स्नुशाह एव एतद मिशये प्रुष्टवान। परंतु ताह लज्याकारणतह कीम अपी न उक्तवत्यह एव तासाम पतयह अपी एतद विशये मौनं एव अश्रितवंतह। परितह विध्यमानाह यतामती उत्तराणीं दत्तवंतह। येतस्मात चित्रकारस्य मनसी भ्रमह उत्वन्ह। रात्रो वीरेशस्य पार्श्वे एव चित्रकारह शयनं कृतवान। संभाशनं कुर्वन चित्रकारह स्वसमस्याम वीरेशं उक्तवान। तदा वीरेशह उक्तवान भवान की मर्थम चिंताम करोती, ममद्वितियायाह स्नुषायाह याद्रिशं सोंधर्यम अस्ती, ताद्रिशं प्रपंचे न्यस्यायाह कस्यास्चित अपिन नास्ती, इती अहं भावयामी इती. अनंतरदिने चित्रकारह निरनीतवान यत् वितियायाह स्नुषायाह चित्रम मेखनियम इती. यतस्यकारणं वीरेशह एव इति ज्ञात्वा अन्येशाम वचनं येशह चित्रकारह न अंगी कृतवान, परन्तु एतस्य अंधस्य वचनं कथम अंगी कृतवान इद जनाह चित्रकारस्य उपहासं कृतवं तह केवलया दृष्ट्या साउंदर्यम मापयतुम नशक्यते असमाकम अनुभूत्या यत साउंदर्यम मापितं भवती तदेवा महत्वभूतं भवती आत्मसाउंदर्यम बाह्यसाउंदर्यात पृतकृत्या दर्शैतुम अंधह एवशक्नोति बाह्यसाउंदर्येन त्रिसूशु स्नुशासु समानासु अपे द्वितियायाह स्नुशायाह आत्मसाउंदर्यम अधिकम अस्ति अतह तस्याह एव चित्रम लिखितम। इति उक्तवान चित्रकार ह। ये तच्षृत्वा अन्याह स्नुशाह द्वितियाम स्नुशाम आदरेन प्रेमन अभिमानेन च्ष मंदाह सपूर्वकं दृष्टवत्यह।